नमस्कार, आप देख रहे हैं mobile news चौबीस और मैं हूं नीरज कुमार। वक्त हो गया है दिन भर के बड़ी खबरों का और इस bulletin में हम आपके लिए लेकर आए हैं, सामने आए अलीबाबा समूह के founder Jack Ma. B B C ने भारत का अधूरा नक्शा दिखाने पर मांगी माफी। वेब सीरीज तांडव को लेकर होगी कानूनी कार्रवाई। किसान संगठन और सरकार के बीच दसवें दौर की बैठक जारी। गुजरात सरकार ने बदला Dragon Fruit का नाम। Mamta Banerjee को टक्कर देंगे शुभेंदु अधिकारी। इसके अलावा और भी कई काम की खबरें हम आपके लिए लेकर आए हैं, इसलिए इस bulletin को अंत तक जरूर देखिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल के ऑल ऑप्शन को दबाना ना भूलें, ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट। तो चलिए शुरू करते हैं। चीन में दो महीने बाद अचानक सामने आए अलीबाबा समूह के founder Jack Ma. आपको बता दें कि अक्टूबर के बाद से ही सार्वजनिक रूप से कहीं नजर नहीं आ रहे थे Jack Ma. ब्रिटेन की समाचार प्रसारण कंपनी बीबीसी ने भारत का अधूरा नक्शा दिखाने पर माफी मांगी। कहा, गलती से हुआ नक्शे का इस्तेमाल, जिसे अब सुधार लिया गया है। सैफ अली खां की वेब सीरीज तांडव को लेकर कानूनी कार्रवाई की तैयारी में जुटी महाराष्ट्र सरकार। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली फिल्म के लिए नए कानून बनाने को लेकर उठाई मांग। गणतंत्र दिवस पर किसानों के ट्रैक्टर मार्च को लेकर दायर याचिका को केंद्र सरकार ने ली वापस। सुप्रीम कोर्ट ने बताया पुलिस का मामला। केंद्र सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन को पराक्रम दिवस के तौर पर मनाने का लिया फैसला। तीस जनवरी को देश की आजादी में शहीद हुए लोगों के लिए दो मिनट का मौन रखा जाएगा। कांग्रेस ने रिपब्लिक टीवी के प्रधान संपादक अर्नब गोस्वामी की कथित व्हाट्सएप चैट को आधार बनाकर जांच की मांग उठाई। कहा, देश की सेना एवं सुरक्षा से जुड़ी जानकारी लीक करना राष्ट्रद्रोह है। किसान संगठन और सरकार के बीच दसवें दौर की बैठक के बीच बोले किसान नेता गुरनाम सिंह, हमें इस बैठक से कोई उम्मीद नहीं। बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee को टक्कर देंगे बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी। नंदीग्राम सीट से चुनावी मैदान में उतरेंगे शुभेंदु। इस बार बेंगलुरु में उन्नीस और बीस मार्च को होगी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की अखिल अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा की बैठक। भैया जी जोशी के जगह चुना जाएगा नया सरकारवाह। दिल्ली कूच करने की तैयारी में है येदियुरप्पा से नाराज पंद्रह बीजेपी एम एल ए। इन विधायकों के अनुसार मंत्रिमंडल में मंत्री बनाने के लिए तय किया गया पैमाना है गलत। अरुणाचल प्रदेश की सीमा में चीन के गांव बसा लेने पर शिवसेना ने केंद्र सरकार पर कसा तंज। कहा, क्या सरकार चीनी गांव पर चलाएगी बुलडोजर या सहती रहेगी मनमानी।
गुजरात सरकार ने बदला Dragon Fruit का नाम, बाहर से कमल जैसा दिखने की वजह से अब इसका नाम कमलम होगा। असम में विधानसभा चुनाव के दौरान होंगे अधिक मतदान केंद्र और कम अधिकारी, कोविड नाइन्टीन के मद्देनजर किया गया ये बदलाव। अब नेपाल को मिलेगी भारत की कोरोना वैक्सीन, कल काठमांडू पहुंचाई जाएगी टीके की दस लाख डोज। जर्मनी में चौदह फरवरी तक बढ़ाया गया lockdown. German chancellor Angela Merkel ने बताया कि कोरोना के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए लिया गया है फैसला। एक रिसर्च के अनुसार जब कोई इंसान झूठ बोलता है तो उसकी नाक गर्म हो जाती है, क्योंकि ये सिर्फ तब होता है जब कोई जज करने वाला श्रोता सामने होता है। स्पिनर हरभजन सिंह का इंडियन प्रीमियर लीग की टीम चेन्नई सुपर किंग के साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ खत्म, बोले इस टीम के लिए खेलना एक शानदार अनुभव था। ऋषभ पंत बने दुनिया के number one wicket keeper, I C C test ranking में लंबी छलांग लगाकर तेरहवें स्थान पर पहुंचे पंत। फैंस पर फिर छाया सपना चौधरी की देसी डांस का जादू, सपना का गाना चंद्रवाल लगातार यूट्यूब पर हो रहा है वायरल। कंगना रनौत की फिल्म धाकड़ के पोस्टर में दिखेगा दिव्या दत्ता का जबरदस्त अंदाज, इस फिल्म में रोहिणी के किरदार में दिखेगी दिव्या। एक अक्टूबर को रिलीज होगी ये फिल्म। तो ये थी Dinbhar ki badi khabre और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल के ऑल ऑप्शन को भी दबा दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।